Episode six में उन तमाम गार्ड्स और डॉक्टर को हैंग कर दिया जाता है, जिन्होंने गेम्स के रूल्स तोड़े होते हैं और बाकी प्लेयर से अपोलोजाइज किया जाता है कि आइंदा उन्हें किसी किस्म की अनफेयरनेस फेस नहीं करनी पड़ेगी और वो यहाँ बगैर किसी डिस्क्रिमिनेशन के खेल सकते हैं। इसके बाद उन्हें फोर्थ गेम के लिए गेम हॉल ले जाया जाता है। जुन्हू तमाम एविडेंस की पिक्चर्स ले लेता है। टेलीफोन रिंग करने लगता है। फिर रूम में फ्रंट मैन आ जाता है। जुनहू फ़ाइल रूम में छुप जाता है और फ्रंटमैन को कहते हुए सुनता है कि वीआईपीस के आने से पहले ये माइनर डिस्टर्बेंसेस खत्म कर दी जाएँगी। फोर्थ गेम के लिए प्लेयर्स ग्रुप्स ऑफ़ टू में खेलेंगे, इसलिए सबको अपना पार्टनर चूज़ करने का कहा जाता है। सांगवू अली के साथ पेयर अप होता है, जबकि कीहियन ओल्ड मैन और सेब्योक प्लेयर 240 जी योंग के साथ खेलती है। थर्ड राउंड को 40 प्लेयर्स ने क्लियर किया था, लेकिन डॉक्टर को Eliminated करने के बाद 39 यानी ऑड नंबर रह गए हैं। इस तरह एक प्लेयर पीछे रह जाएगा और ये प्लेयर होती है मीनियो। उसे कोई पार्टनर बनाने को तैयार नहीं होता। गार्ड्स मीनियो को खींचते हुए ले जाते हैं और बाकी प्लेयर्स गेम के लिए चले जाते हैं। गेम हॉल में एक नेबरहुड का मॉडल खड़ा किया गया है। एलीज में प्लेयर्स को उनकी डेजिग्नेटेड पोजीशंस पर खड़ा किया जाता है। ओल्ड मैन कहता है कि ये बिल्कुल उसके नेबरहुड जैसा दिखता है। गिहियन भी यही बात करता है कि ये स्ट्रीट्स उसके बचपन के नेबरहुड जैसी ही हैं। हर प्लेयर के साथ एक स्टाफ मेंबर खड़ा किया जाता है। हर प्लेयर को एक पाउच दिया जाता है। हर पाउच में टेन मार्बल्स हैं। प्लेयर्स को अपने पार्टनर साथ गेम खेलनी है और जो अपने पार्टनर से उसके टेन मार्बल्स ले पाएगा वो जीत जाएगा। यानी जीतने वाले के पास टोटल ट्वेंटी मार्बल्स होने चाहिए। प्लेयर्स ये सुन के बहुत शॉक्ड होते हैं क्योंकि वो अपने क्लोजेस्ट फ्रेंड के साथ पेयर अप होते हैं और अब उन्हें अपने फ्रेंड को Eliminated करके आगे जाना होगा। काफ़ी देर तक तो कोई गेम स्टार्ट ही नहीं करता, सिवाय कुछ लोगों के जो अपने पार्टनर से इतना क्लोज नहीं होते। इस गेम की टाइम लिमिट थर्टी मिनट्स है। ओल्ड मैन गिहियन को गानबू कहता है, जिसका मतलब है गुड फ्रेंड्स। जब वो बचपन में मार्बल्स खेला करते थे तो अपने मोस्ट ट्रस्टेड पर्सन को गानबू कहा करते थे। गानबूस के दरमियान कोई ओनरशिप नहीं होती, बल्कि वो अपने दरमियान सब शेयर करते हैं। गेम अनाउंसमेंट पर ओल्ड मैन ध्यान नहीं देता और नेबरहुड फिरता रहता है, जो उसे अपने पुराने इलाके की याद दिलाती है कि हियन उसके पीछे फिरता रहता है कि ओल्ड मैन उसके साथ गेम खेले, मगर ओल्ड मैन को गेम की कोई परवाह नहीं होती। कि हियन उस पर चीखता है कि अगर वो नहीं खेलेंगे तो ये लोग हम दोनों को मार देंगे। ओल्ड मैन उसके साथ गेम खेलने पर तैयार हो जाता है।
सांगवू और अली एक गेम खेलते हैं जिसमें आपको गेस करना होता है कि आपके ओपोनेंट ने हाथ में ऑड नंबर ऑफ मार्बल्स छुपाए हैं या इवन। अगर आप सही गेस करोगे तो वो मार्बल्स आपको मिल जाएंगे। अली ये गेम जीत रहा होता है, मगर वो कहता है कि वो सांगवू के साथ नहीं खेलना चाहता। अली गार्ड से कहता है कि क्या वो किसी और के साथ नहीं खेल सकता। सांगवू से गेम कंटिन्यू करने का कहता है और इस तरह उसके पास बस एक मार्बल बच जाता है। सांगवू अली पर चीखने लगता है कि वो चीटिंग कर रहा है और उसका कॉलर पकड़ लेता है। गार्ड जब सांगवू पर गन पॉइंट करता है तो वो रुक जाता है। जी योंग सेब्योक से कहती है कि वो आखिरी पाँच मिनट में खेलेंगे। वो ऑल और नथिंग की बेट लगाकर एक ही राउंड में गेम खत्म कर लेंगे। सेब्योक मान जाती है। जी योंग सेब्योक से पूछती है कि वो नॉर्थ से यहाँ क्यों आई और उसकी फैमिली कहाँ है। सेब्योक बताती है कि उसे लगा था यहाँ पर हालात उसके लिए बेहतर होंगे। सेब्योक के डैड को शूट कर दिया गया जब वो बॉर्डर क्रॉस कर रहे थे। उसकी मॉम चाइना में छुपी हुई थी जब इमिग्रेशन ऑफिसर्स ने उन्हें ढूंढकर वापस भेज दिया। उसका भाई अब एक शेल्टर में है। सेब्योक यहाँ से पैसे जीत कर एक घर खरीदना चाहती है जहाँ वो अपने भाई के साथ रह सके। फिर वो नॉर्थ में अपनी मॉम को तलाश करेगी। जी योंग कहती है कि इतनी बड़ी प्राइज मनी से वो और भी बहुत कुछ कर सकती है, उसे घूमना फिरना चाहिए। जी योंग इसी तरह सेब्योक के साथ बातें करती रहती है। कि हियन और ओल्ड मैन भी ऑड और इवन वाली गेम खेलते हैं। ओल्ड मैन जीत रहा होता है कि हियन के पास बस एक मार्बल रह जाता है। वो गेस करता है कि ओल्ड मैन के हाथ में ऑड है, मगर ओल्ड मैन के पास टू मार्बल्स हैं। गी हियन हार गया है, अब उसके पास कोई मार्बल नहीं बचा। लेकिन ओल्ड मैन को भूल जाता है कि गी हियन ने क्या बोला था और गी हियन इस बात का फायदा उठाता है। वो इवन बोल के ओल्ड मैन से टू मार्बल्स ले लेता है। सांगवू अली से बैक करने लगता है कि अगर वो यहाँ से ना निकला तो उसकी फैमिली को मार दिया जाएगा, मगर अली ऐसे तो सांगवू को नहीं जीतने दे सकता, उसे भी अपनी फैमिली का सोचना होगा। सांगवू अली से कहता है कि वो उस पर ट्रस्ट करे, उसके पास एक आइडिया है। थर्टी मिनट्स की टाइम लिमिट में कुछ टीम्स में से कोई विनर नहीं हो पाएगा क्योंकि अक्सर आप हारते हो और जीतते हो, तो हम अपने ट्वेंटी मार्बल्स के साथ दूसरी टीम्स के साथ जाकर खेलेंगे। वो टीम बनाकर खेलेंगे और इस तरह वो दोनों बाहर निकल सकते हैं। अपने तमाम ट्वेंटी मार्बल्स लूज कर देने वाले प्लेयर्स को साथ ही एलिमिनेट किया जाता रहता है। सांगवू अली से कहता है कि वो दोनों एलिस का राउंड लगा कर आते हैं और टीम को देखते हैं जो अभी तक गेम्स खेल रही हैं। फिर कोई सूटेबल प्लेयर देखकर वो उसके साथ खेलेंगे। कहीं अली के मार्बल्स का पाउच कोई और ना छीन ले तो वो उसे मार्बल्स का पूछ लेता है और अपनी शर्ट से उसको एक बेहतर पाउच बना कर देता है, जो अली अपने गले में डाल लेता है। जी योंग सेब्योक को बताती है कि उसके फादर बहुत अब्यूसिव थे और उन्होंने उसकी मॉम को मर्डर कर दिया। जी योंग ने भी गुस्से में अपने डैड को जान से मार दिया। वो हाई स्कूल लड़की अभी प्रिजन से निकली ही थी कि उसे गेम की ऑफ़र हुई और फिर वो यहाँ आ गई। गी हियन चीटिंग करते हुए ओल्ड मैन के सारे मार्बल्स ले लेता है और गार्ड के पास जाता है कि वो जीत गया, मगर ओल्ड मैन के पास अभी एक मार्बल रहता है। ओल्ड मैन गेम खेलने के बजाय अपने घर ढूँढने चला जाता है। टाइम कम होता है। ओल्ड मैन को अपना घर मिल जाता है, जहाँ उसने अपनी बीवी के साथ मिलकर अपने सन को रेज किया था। कि हियन उसके साथ गेम खेलने के लिए डेस्परेट होता है। ओल्ड मैन रिवील करता है कि वो जानता है कि की हियन उसे ट्रिक कर रहा था। वो विलिंगली गी हियन को अपना मार्बल दे देता है, क्योंकि वो दोनों गानबू हैं जो शेयर करते हैं। गी हियन ट्वेंटी मार्बल्स के साथ राउंड क्लियर कर लेता है। अली एली में दूसरी टीम्स को ऑब्जर्व करता रहता है। सांगवू ने उसे कहा था कि जब तीन मिनट रह जाएँ तो वापस इस जगह पर मिलेंगे। सांगवू गार्ड के पास जाता है और कहता है कि मैंने बगैर किसी वॉयलेंस के अपने पार्टनर से सारे ट्वेंटी मार्बल्स ले लिए हैं, यानी मैं जीत गया हूँ। गार्ड सांगवू को ले जाता है। जब अली वापस आता है तो सांगवू उधर नहीं होता। जब वो अपना पाउच चेक करता है तो उसमें मार्बल्स की जगह पेबल्स होते हैं। सांगवू ने अली की इनोसेंस और ट्रस्ट का फ़ायदा उठाया और धोखे से उसके मार्बल्स ले लिए जब वो अली के लिए पाउच बना रहा था। अली के पास कुछ नहीं होता और उससे Eliminated कर दिया जाता है। जी योंग और से ब्योक एक गेम खेलते हैं और जी योंग उसे जीतने देती है। जी योंग के पास बाहर निकलने का कोई रीजन ही नहीं है, मगर से ब्योक के पास एक मकसद है, अपनी फैमिली ढूंढना। इसलिए वो जान के हार जाती है और उससे Eliminated कर दिया जाता है। इस तरह एपिसोड सिक्स खत्म हो जाती है। एपिसोड सेवन में फ्रंटमैन ऑर्डर देता है कि इंट्रूडर को जल्द अज जल्द ढूंढो, क्योंकि वीआईपीस आने वाले हैं। विनर्स वापस अपने रूम में आते हैं तो मीनो वहाँ से पहले से ही होती है, उससे Eliminated नहीं किया गया होता। अगर बच्चे किसी को अपना पार्टनर चूज़ ना करें तो वो आउटकास्ट बन जाता है। वो यहाँ ऐसा नहीं चाहते थे कि उसे खेलने का मौका ना मिले, इसलिए उसे वापस ले आए। फ्रंट मैन जब वापस अपने रूम में आता है तो उसे अंदाज़ा हो जाता है कि इंट्रूडर यही रूम में है। वो ये भी जान गया होता है कि इंट्रूडर एक कॉप है, क्योंकि जो बुलेट उसने जुनहू के शूट किए गए गार्ड से निकाली होती है, वो पुलिस ऑफिसर्स ही यूज़ करते हैं। फ्रंट मैन को रूम से जाना पड़ता है जब उसे कॉल आती है कि आइलैंड की नॉर्दर्न कोस्ट पर एक डेड बॉडी मिली है। जब फ्रंटमैन वहाँ जाता है तो उस बॉडी पर से मिलने वाली आईडी उसको दी जाती है, जो उन्होंने स्टार्ट में गार्ड को मार के अपनी वॉलेट उसकी पॉकेट में रख दिया था। ये वो ही है। फ्रंटमैन बॉडी इंसिनरेट करने का कहता है। फिर उसे कॉल आती है कि वीआईपीज पहुंच चुके हैं। प्लेयर्स में से एक आदमी ऐसा भी तो था जो अपनी वाइफ के साथ पेयर अप हुआ था, मगर उसके आगे जाने के लिए वाइफ को मरना पड़ा। वो सबसे कहता है गेम टर्मिनेट कर देते हैं, लेकिन इतना आगे आकर कोई भी अब बगैर पैसों के नहीं जाना चाहता। फ्रंट मैन एक बूढ़े आदमी को आकर रिपोर्ट करता है कि वीआईपीस आ चुके हैं। बूढ़े आदमी ने भी मास्क से खुद को कवर किया होता है। फ्रंट वीआईपीस को रिसीव करता है और अपोलोजाइज करता है कि होस्ट किसी पर्सनल मैटर की वजह से नहीं आ सके। फ्रंट मैन वीआईपीस को उनके लिए स्पेशली प्रिपेयर्ड लाउंज ले जाता है। वो हस्बैंड सुसाइड कर लेता है। जो सर्विस वीआईपीस के लिए ड्रिंक्स लेकर जा रहे होते हैं, उनमें से एक जुनहू पकड़ लेता है और उसके कपड़ों और मास्क में चेंज कर लेता है और अपने फोन का कैमरा ऑन करके अपनी स्लीव में डाल लेता है। फिफ्थ गेम के लिए प्लेयर्स को ले जाया जाता है। प्लेयर्स को वेस्ट चूज करने का कहा जाता है, जिस पर वन टू सिक्सटीन तक नंबर्स लिखे होते हैं। वेस्ट का नंबर डिसाइड करता है कि वो किस ऑर्डर में खेलेंगे। नेक्स्ट गेम है ग्लास स्टेपिंग स्टोन्स। ग्लास के two bridges side by side बने हैं। टेम्पर्ड ग्लास दो लोगों का वेट बर्दाश्त कर सकता है, मगर नॉर्मल ग्लास टूट जाएगा। प्लेयर्स को राउंड क्लियर करने के लिए ये ब्रिज क्रॉस करना है। जुनहो सर्वर बनकर वीआईपी लाउंज में आ जाता है और एक वीआईपी की अटेंशन हासिल कर लेता है, जो उसे अपने पास ही बिठा लेता है। प्लेयर्स टाइल्स में फर्क नहीं कर पाते और बहुत से तो ऐसे ही ट्राई करते मर जाते हैं। सांग वो सेब्योक और गेहियन एंड के थ्री नंबर्स हैं। टाइम कम है और अगर आगे वाले प्लेयर्स ने स्लो खेला या डर के रुक गए तो वो डिसएडवांटेज पर होंगे। अब सबसे आगे डियोक्सू है और वो पहले नहीं जाना चाहता कि कहीं गलत ग्लास पे स्टेप करके गिर ना जाए। उसके पीछे मीनियो खड़ी होती है, जिसे वो आगे जाने पर फोर्स करता है। मीनियो डियोक्सू को लेकर नीचे गिरती है ताकि वो खुद जीत ना सके और ना डियोक्सू। डियोक्सू इंतहाई सेल्फिश है और मीनियो को भी यूज कर फेंक चुका है, इसलिए मीनियो से जीतने नहीं देना चाहती। वीआईपी जुनहो का मास्क उतारना चाहता है। जुनहो से कहता है कि अगर मैं एक्सपोज हो गया तो मुझे मार दिया जाएगा, आप मुझे अकेले में ले जाएं। वीआईपी उसे अपने रूम में ले आता है। अकेले होते ही जुनहो उस पर अटैक करता है और गन से उसे थ्रेट करता है। जुनहो उस वीआईपी से कहता है कि मुझे इस गेम के बारे में सब बताओ और जुनहो से रिकॉर्ड करने लगता है। अब सिर्फ फोर प्लेयर्स बचते हैं और उनमें से एक ग्लास मेकर होता है जो टेम्पर्ड ग्लास देख सकता है। उसकी लीड में सांगवू वगैरह भी आगे बढ़ते हैं। लाइट के रिफ्लेक्शन से वो बता पाता है कि टेम्पर्ड ग्लास कौन सा है। आखिर तक पहुंचते हुए फ्रंट मैन लाइट्स बंद कर देता है ताकि वो गैस ही ना कर सके। उसके बिल्कुल पीछे सांगवू खड़ा होता है। अब उन्हें बस टू टाइल्स में फर्क करना होता है कि कौन सी टाइल स्टेप करने के लिए सेफ है। सांगवू उस प्लेयर को पुश कर देता है। जिस टाइल पर वो गिरता है वो नॉर्मल ग्लास की थी और वो प्लेयर नीचे गिर के मर जाता है। सांगवू सेफली नेक्स्ट टाइल पर स्टेप करता है और आगे बढ़ते हुए गेम क्लियर कर लेता है। सेब्योक और गेहियन भी उसके पीछे आते हुए ब्रिज क्रॉस कर लेती हैं। टाइम खत्म होते ही सारी ग्लास टाइल्स एक्सप्लोड हो जाती हैं।
एक गार्ड वीआईपी के रूम में आता है और देखता है कि वो बेहोश है। वो फौरन फ्रंट मैन को रिपोर्ट करता है और बताता है कि इंट्रूडर गायब है। वो वीआईपी को खबर हुए बगैर पूरी जगह सर्च करते हैं और उन्हें पता लगता है कि एक डाइव बैग गायब है। डाइव बैग की वजह से फ्रंट मैन जुन्हू की लोकेशन देख पाता है। फ्रंट मैन गार्ड्स लेकर बोट पर जुन्हू के पीछे आता है। जुन्हू स्विम करते हुए यहाँ से निकलना चाह रहा होता है और यही एपिसोड एंड हो जाती है। Thank you for watching.